अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। जो scalping strategy आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ, I hope कि ये स्ट्रेटजी देखने के बाद आप लोग सारी स्ट्रेटजीज़ एक साइड पे रख दोगे, बिकॉज आज की स्ट्रेटजी इतनी ज़्यादा पावरफुल है कि मैं एक्सप्लेन नहीं कर सकता। आप खुद ही वीडियो में देख लीजिएगा कि कितनी ज़्यादा पावरफुल और प्रॉफिटेबल है। scalping strategy बेसिकली ऐसे ट्रेडर्स के लिए है जो कि बहुत फास्ट होते हैं, फास्ट एग्जीक्यूट करते हैं, मार्केट में एंटर होते हैं और तेज़ी से बाहर निकल जाते हैं और कम टाइम में ज़्यादा प्रॉफिट बनाकर मार्केट से आउट हो जाते हैं। और ये माना जाता है कि स्कैल्पर्स जो होते हैं, जो स्कैल्पिंग ट्रेड करते हैं, वो मार्केट में सबसे ज़्यादा सक्सेसफुल रहते हैं, सबसे ज़्यादा प्रॉफिट बनाने वाले वही होते हैं। बेशक इसमें टाइम फ्रेम कम यूज़ होता है, इसके अंदर छोटे टारगेट्स रखे जाते हैं, छोटे स्टॉप लॉस रखे जाते हैं, लेकिन फिर भी इसके अंदर बड़ा प्रॉफिट बनाया जाता है, क्योंकि एक दिन में स्कैल्पर्स जो हैं वो चार से पाँच ट्रेड्स लगाते हैं और उसके अंदर ही अपना प्रॉफिट सारा बनाकर मार्केट से आउट हो जाते हैं। सो स्कैल्पर्स जो हैं वो मार्केट में काफ़ी ज़्यादा फास्ट और एक्टिव नज़र आते हैं, जिसकी वजह से वो मार्केट में कम टाइम में ज़्यादा प्रॉफिट बनाकर मार्केट से आउट हो जाते हैं। सो, आज की वीडियो में जो scalping strategy आप लोगों को मैं बताने वाला हूं, आप लोग कॉपी पेंसिल लेकर बैठ जाएं या फिर ये वीडियो डाउनलोड कर लें, क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्ट्रेटजी है। और इस स्ट्रेटजी के अंदर आप लोग अगर इसके यूज़ करते हो, इसको सीख के और इसका इंप्लीमेंट करते हो अपनी ट्रेडिंग के अंदर, तो आई होप गाइस कि आप लोग मार्केट में बड़ा प्रॉफिट बनाने वाले हो। सो चलिए गाइस वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। आप लोगों ने वीडियो को बिल्कुल यार स्किप नहीं करना, वीडियो को लास्ट तक देखना है। और दूसरी बात, अगर आप लोग मेरे चैनल पर न्यू हैं तो काइंडली मेरे चैनल Tech Galleria को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आप लोगों तक ईजिली पहुंच जाया करे। सो गाइस सबसे पहले इस स्ट्रेटजी के रूल्स के बारे में बात करते हैं। बहुत ही ज़्यादा गौर करनी है आप लोगों ने, गौर से समझना है रूल्स को और रूल्स को फॉलो करना है आप लोगों ने इस स्ट्रेटजी के अंदर। अगर आप रूल्स से थोड़ा सा भी हट जाते हो तो ये स्ट्रेटजी आप लोगों को मे बी के फ़ायदा ना दे। So that's why you have to follow the rules. अब सबसे पहले मैं रूल्स आपको बताता चलूँ। इस स्ट्रेटजी के अंदर गाइस सबसे पहले ही जो चीज़ है हम लोगों ने यूज़ करनी है वो टाइम फ्रेम होता है, ठीक है। अब scalping trading है तो scalping में छोटा टाइम फ्रेम यूज़ किया जाता है और इस स्ट्रेटजी के अंदर हम जो टाइम फ्रेम यूज़ करने वाला है वो थ्री मिनट का टाइम फ्रेम है। सो यहाँ से ट्रेडिंग व्यू के अंदर हम लोग अपना टाइम फ्रेम चेंज कर सकते हैं। आप लोगों ने सिंपली थ्री मिनट के टाइम फ्रेम पे क्लिक करना है और यहाँ पर हमारे पास थ्री मिनट की कैंडल्स शो हो रही हैं। रूल नंबर टू, इस स्ट्रेटजी के अंदर हम लोग जो कैंडल्स यूज़ करेंगे वो heikin ashi होंगी। ये सिंपल जापानीज़ कैंडल स्टिक्स आप लोग नहीं यूज़ करेंगे, आप लोग इस स्ट्रेटजी के अंदर heikin ashi यूज़ करेंगे। उसकी रीज़न मैं आप लोगों को बताता हूँ, लेकिन सबसे पहले आप लोगों को बता दूँ कि heikin ashi आप लोगों ने कैसे प्लॉट करनी है। सिंपली आप लोगों ने इंडिकेटर्स के ये कैंडल्स के ऑप्शन पे आना है और यहाँ पर आप लोगों को heikin ashi कैंडल्स का ऑप्शन नज़र आ रहा है। सिंपली इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लोग क्लिक करेंगे आप लोगों को कैंडल्स थोड़ी सी चेंज नज़र आएंगी।
सो heikin ashi strategy के अंदर हम लोग क्यों यूज़ करेंगे, because heikin ashi candlesticks इस स्ट्रेटजी के अंदर हमें नॉइस कम करके देंगी। अब नॉइस क्या होती है या फिर heikin ashi कैंडल्स क्या होती हैं, ये मैंने अपनी एक वीडियो में सारा एक्सप्लेन किया हुआ है। अगर आप लोग चाहते हैं कि वो वीडियो आप लोग देखें तो, तो ऊपर आप लोगों को आई बटन में वो वीडियो मिल जाएगी। आप लोग वहां पर जाकर heikin ashi के बारे में कम्प्लीटली जान सकते हैं, क्योंकि ईच एंड एवरीथिंग इस वीडियो के अंदर मैंने heikin ashi के बारे में बताई हुई है। heikin ashi बहुत ही ज़्यादा पावरफुल कैंडलस्टिक्स हैं और ये हमारे जो ख़यालात हैं, हमारे इमोशंस हैं, उनके साथ बिल्कुल भी नहीं खेलती ट्रेडिंग के अंदर। और जो बाकी जैपनीज़ कैंडलस्टिक्स हैं, अगर आप लोग वो यूज़ करते हैं तो भाई आप लोगों का जो है वो ट्रेडिंग के अंदर बेड़ा गर्क है, because जो दूसरी कैंडल्स होती हैं जैपनीज़ कैंडल्स, वो हमारे इमोशंस के साथ बहुत ज़्यादा खेलती हैं। सो, हमारा सेकंड रूल है कि हम लोगों ने इस स्ट्रेटजी के अंदर heikin ashi कैंडल्स यूज़ करनी है। सो, यहाँ पर सिंपली मैंने heikin ashi प्लॉट कर दी। अब थर्ड वन रूल के बारे में बात करते हैं। थर्ड वन रूल क्या है, इसके अंदर हम लोग कुछ इंडिकेटर्स यूज़ करने वाले हैं एंड इंडिकेटर्स की सेटिंग्स आप लोगों को बताऊंगा। चलिए सबसे पहला और थर्ड रूल और पहला इंडिकेटर मैं आप लोगों को प्लॉट करके दिखाता हूँ। सिंपली एफ एक्स पे जाएं और यहाँ पर आप लोगों ने ई एम ए टाइप करना है, मूविंग एवरेज एक्सपोनेंशियल। सिंपली इसके ऊपर सिंगल टैप करेंगे तो यहाँ पर हमारे पास मूविंग एवरेज आ जाएगा। ब्लू कलर की लाइन आप लोग देख सकते हैं, ई एम ए प्लॉट हो चुका है। यहाँ पर हम लोगों ने जाकर सेटिंग्स में इसकी लेंथ चेंज करनी है। इनपुट्स में जाएंगे, यहाँ पर इसकी लेंथ नाइन है, आप लोगों ने सिंपली फिफ्टी फाइव पे इसको ओके कर देना है। जैसे ही आप 55 पे इसको प्लॉट करेंगे तो आप लोग चेक कर सकते हैं कि मार्केट के अंदर जो ई एम ए है वो थोड़ा सा दूर चला गया है कैंडल्स से। So this was our rule number three and settings जो मैंने आपको ई एम ए की बताई है। Rule number four and the second indicator I am gonna tell you. तो यहाँ पर हम लोग अपना जो दूसरा इंडिकेटर यूज़ करने वाले हैं वो है सी सी आई। तो सिंपली यहाँ पर जैसे ही सी सी आई टाइप करेंगे, कमोडिटी चैनल इंडेक्स आपके सामने आएगा। सिंपली सिंगल टैप आप लोगों ने करना है तो यहाँ पर सी सी आई इंडिकेटर प्लॉट हो जाएगा। अब जैसे ही ये इंडिकेटर प्लॉट होगा, इसकी सेटिंग्स देख लेते हैं जी। यहाँ पर सी सी आई इंडिकेटर में हम लोगों ने जाना है, अपर बैंड हमें नहीं चाहिए एंड लोअर बैंड हमें नहीं चाहिए। इसके बाद जो बैकग्राउंड है आप लोग उसको भी रिमूव कर दें ताकि ज़्यादा विजिबल रहे आप लोगों को। अगर आप लोग रखना चाहते हैं तो आप लोग रख सकते हैं, लेकिन मैं इसको रिमूव कर रहा हूँ। सो गाइज़ यहाँ पर I think यही काफ़ी रहेगा। आप लोगों ने जस्ट मिडल बैंड को चेक करना है, बाकी अपर बैंड और लोअर बैंड इस स्ट्रेटजी के अंदर हमें नहीं चाहिए। और इनपुट्स वगैरह या विजिबिलिटी आप लोगों ने किसी को भी नहीं छेड़ना। विजिबिलिटी में आप लोग अगर देखें तो काफ़ी ज़्यादा ऑप्शन मिल जाते हैं हमें, लेकिन इस स्ट्रेटजी के अंदर हम लोग कुछ भी चेंज नहीं करने वाले। जस्ट हमें स्टाइल्स के अंदर यहाँ पर upper band and lower band remove करना है। सिंपली मैंने ओके किया तो अब आप लोग देख सकते हैं कि सी सी आई इंडिकेटर के अंदर हमें एक ज़ीरो लाइन, जिसको मिडल लाइन भी कहा जाता है, वो नज़र आ रही है, एक डॉटेड लाइन आप लोग यहाँ पर चेक कर सकते हो, ठीक है। ये डॉटेड लाइन हमें सीसीआई के अंदर नज़र आ रही है। अब सीसीआई क्या है वो एक अलग चीज़ है, इसके ऊपर ये हमारी स्ट्रेटजी में बिल्कुल भी इंपॉर्टेंस नहीं रखता, जस्ट ये डॉटेड लाइन जो है ये हमारी स्ट्रेटजी के अंदर इंपॉर्टेंस रखती है, ठीक है। क्योंकि अभी मैं सीसीआई के ऊपर बात करूँगा तो फिर हम टॉपिक से हट जाएंगे। So these four things we have to need in this strategy. अब स्ट्रेटजी के जो रूल्स हैं उनके बारे में भी बात कर लेते हैं, ठीक है। ये तो हो गई चार चीज़ें जो हम लोगों को यूज़ करनी है। अब जो मेन रूल्स हैं जो स्ट्रेटजी के अंदर यूज़ होंगे उनके बारे में बात करते हैं। अब होता क्या है गाइस कि heikin ashi कैंडल्स में हम लोगों को तीन टाइप की कैंडल्स मिलती हैं, जिसमें से फर्स्ट वन हम लोगों को ग्रीन बार या ग्रीन कैंडल या बुलिश कैंडल मिलती है, जैसे कि आप लोग इस कैंडल को चेक कर सकते हो, ठीक है। ये वाली कैंडल ग्रीन कलर की, इसको हम बोलेंगे ग्रीन बार या ग्रीन कैंडल या फिर बुलिश कैंडल। सेकंड टाइप की जो कैंडल होती है वो कुछ, उसकी अपीयरेंस कुछ इस तरह की होती है। इसकी बॉडी ऊपर की साइड पे होती है और इसकी शेडो नीचे की तरफ होती है और रेड कलर की होती है। इसको हम बेयरिश बार, बेयरिश कैंडल या रेड कैंडल कहते हैं। और इन दोनों को कंपेयर किया जाए ग्रीन वाली को और रेड वाली को, तो ग्रीन की बॉडी नीचे वाली साइड पे होती है और इसकी जो विक है या शेडो है वो ऊपर वाली साइड पे होती है। और इस तरह सेम इसकी बॉडी ऊपर की तरफ होती है और इसकी जो शेडो है, जो रेड बार है, उसकी शेडो नीचे की तरफ होती है। सो थर्ड वन जो कैंडल थर्ड टाइप है वो हमारे पास आप लोग चेक कर सकते हो। ये कैंडल इनडिसीजन कैंडल होती है। ये दो कलर, दो कैंडल्स आप लोग चेक कर रहे हो, एक लेफ्ट साइड पे एक राइट साइड पे। ये दोनों कैंडल्स इनडिसीजन कैंडल्स कहलाती हैं। इनका कोई स्पेसिफिक कलर नहीं होता, ये रेड भी हो सकती हैं, ये ग्रीन भी हो सकती हैं। सो ये तीन टाइप की कैंडल्स हमें heikin ashi कैंडलस्टिक पैटर्न के अंदर नज़र आती हैं। अब ट्रेडिंग हम लोगों ने इस स्ट्रेटजी को यूज़ करते हुए कैसे करनी है, इस स्ट्रेटजी के दो सिंपल रूल्स हैं। First one buy and second one sell. Now I am gonna tell you how to buy. So buying के लिए हम लोगों को इस मूविंग एवरेज, ये जो ब्लू कलर की लाइन आप लोग देख रहे हो, इस मूविंग एवरेज के ऊपर एक इंडिसीजन कैंडल ढूंढनी है जो कि ग्रीन कलर की होगी। फाइन। यहाँ पर उसके बाद फर्स्ट ये हमारा जो स्ट्रेटजी का पहला रूल है वो यही है कि हम लोगों ने इस मूविंग एवरेज के ऊपर एक ऐसी कैंडल ढूंढनी है जो इंडिसीजन हो और उसका कलर ग्रीन हो। सेकंड वन हम लोगों की, हम लोगों का जो रूल है वो ये है इस स्ट्रेटजी के अंदर कि हम लोगों ने, मैं इसको थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ। सेकंड रूल ये है कि जो इंडिसीजन कैंडल के बाद जो कैंडल बनेगी बाइंग के लिए वो ग्रीन कैंडल होनी चाहिए, वो बुलिश कैंडल होनी चाहिए।
और जो थर्ड रूल है इस स्ट्रेटजी का बाइंग के लिए वो ये है कि सीसीआई इंडिकेटर आप लोगों को इस टाइम पे ये डॉटेड लाइन ज़ीरो लाइन के ऊपर नज़र आना चाहिए। सो, अभी मैं बाइंग की एक एग्जांपल आप लोगों को देता हूँ। यहाँ पर आप लोग अगर चेक करें तो हमारे पास इंडिसीजन कैंडल बनी है और बनी भी ग्रीन कलर की है। ये रूल है स्ट्रेटजी का कि बाइंग के लिए आप लोगों को इंडिसीजन कैंडल ग्रीन कलर की ढूंढना होगी। सो, यहाँ पर ग्रीन कलर की इंडिसीजन कैंडल आप लोग चेक कर सकते हो। सो, हमारा जो पहला रूल है वो यहाँ पर पूरा हो जाता है। सेकंड रूल हमारा क्या था कि जो नेक्स्ट कैंडल बनेगी इंडिसीजन कैंडल के आगे वो ग्रीन कैंडल होनी चाहिए। सो, अगर आप लोग नेक्स्ट कैंडल को देखो यहाँ पे तो ये ग्रीन मतलब बुलिश कैंडल है। सो, हमारा दूसरा रूल भी यहाँ पर पूरा हो जाता है। थर्ड वन रूल जो हमारा रूल होगा वो ये था कि सीसीआई इंडिकेटर जो है वो इस डॉटेड लाइन के ऊपर रहना चाहिए। सो, यहाँ पर आप लोग चेक कर सकते हो कि ये सीसीआई इंडिकेटर इस डॉटेड लाइन के ऊपर मूव कर रहा है। सो, तीन रूल हमारे इस स्ट्रेटजी के लिए बाइंग के लिए कंप्लीट हो चुके हैं। अब हम लोगों को एंट्री लेना है। अब एंट्री हम लोग लेंगे नेक्स्ट कैंडल पे, जो हमारी इंडिसीजन कैंडल बनी, उसके बाद हमारी ग्रीन कैंडल बनी एंड उसके बाद हमारी जो है यहाँ पर एंट्री कैंडल ये वाली रहेगी जिसके अंदर हम लोग एंट्री लेंगे। सो यहाँ पर ये कैंडल हमारी एंट्री वाली कैंडल रहेगी और यहाँ पर हम लोग मार्केट के अंदर एंट्री लेंगे। सो यहाँ पर एंट्री लेने के बाद आप लोग मार्केट में रिजल्ट चेक कर सकते हो। ठीक है guys, this was the result in the market. लेकिन इस स्ट्रेटजी के अंदर हम लोगों को लालच की तरफ नहीं जाना, हम लोगों को टारगेट बेस पे चलना है। सो, इस एंट्री में हमारा रिस्क टू रिवॉर्ड रेशो रहेगा वन रेशो वन या वन रेशो टू। इससे ज़्यादा का आप लोग इस स्ट्रेटजी के अंदर लालच की तरफ नहीं जाएंगे, because ये स्ट्रेटजी जो है इसमें हम जस्ट टारगेट बेस पे काम करेंगे क्योंकि scalping strategy है। अगर आप लोग इन सोच इन सोचों में पड़ जाओगे कि यार यहाँ पे मैं मैंने एंट्री ली और इस पॉइंट पे मैंने एग्जिट कर दिया है इस जगह पर, तो वो तो प्रॉफिट मेरे पास आ गया, लेकिन नेक्स्ट अगर मैं देखूँ तो मार्केट और भी ज़्यादा ऊपर गई है। अगर इन सिचुएशंस में आप लोग फंस जाते हो, इन इस सोच के अंदर आप लोग फंस जाते हो, तो आप लोग कभी ट्रेडर नहीं बन सकते। आपको जस्ट टारगेट बेस पे काम करना है और मार्केट से आउट हो जाना है, that's it. सो यहाँ पर आप लोगों का risk to reward one ratio one या वन रेशो टू रहेगा। सो बाइंग के लिए मैंने आपको सारी कंडीशंस बता दी। अब सेलिंग की मैं आप लोगों को एक एग्जांपल देता हूँ, उसके बाद वीडियो को ख़त्म करते हैं। अभी मार्केट के अंदर मुझे ढूंढ लेने दें सेलिंग का कोई ये कोई अच्छी एग्जांपल मुझे ढूंढ लेने दें। एक ये तो मुझे नज़र आ रही है, लेकिन कोई और बेहतर सी मुझे ढूंढ लेने दें। जब तक आप लोग मेरे चैनल Tech Galleria को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें, क्योंकि इस तरह की वीडियोस आपको कहीं भी नहीं मिलेंगी, इस तरह की स्ट्रेटजीज़, और इसमें आपका ही फ़ायदा है, आपका बेनिफिट है। सो चैनल को यार लाजमी सब्सक्राइब कर दें, सपोर्ट किया करें, क्योंकि वीडियोस बहुत ज़्यादा मेहनत से बनती है और दूसरा हम आप लोगों के साथ अपना नॉलेज शेयर करते हैं। सो यहाँ पर मार्केट काफ़ी ज़्यादा यार बुलिश नज़र आ रही है, 55 EMA के मोस्टली ऊपर ही मूव कर रही है।
सो, हम लोग उसी जगह पर या फिर यहाँ पर भी हमें एक ट्रेड नज़र आ रही है, लेकिन मैं मज़ीद कोई अच्छी सी ट्रेड आप लोगों को ढूंढ के दिखाता हूँ। आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब किया है या नहीं किया? अगर नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कीजिए। यहाँ पर अब मुझे एक अच्छी ट्रेड देखने को मिली है। फाइन, यहाँ पर अब क्या होगा, सेलिंग के लिए हम लोग क्या करेंगे, आप लोग यहाँ पर चेक कर सकते हो। सेम हम लोगों को करना है, जस्ट चेंजिंग ये आएगी कि सेलिंग के अंदर यार आप लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नई आने वाली वीडियोस आप लोगों तक इजीली पहुंच जाया करें। सो, अब यहाँ पर चेक करें, सेलिंग के लिए हम लोगों को ढूंढनी है इंडिसीजन कैंडल जो रेड कलर की हो। अब यहाँ पर आप लोग चेक कर सकते हो, सॉरी इस जगह पे, ठीक है, यहाँ पर आप लोग एक इंडिसीजन कैंडल चेक कर सकते हो, रेड कलर की बनी है और ये मूविंग एवरेज के थोड़ा सा नीचे बनी है लेकिन टच कर रही है मूविंग एवरेज को, लेकिन फिर भी चलेगा। सो, अब इस इंडिसीजन कैंडल की नेक्स्ट कैंडल अगर आप लोग देखें तो वो हमें सॉरी रेड बार या रेड कैंडल या बेयरिश कैंडल आप लोग जिसे कह सकते हैं वो हमें देखने को मिल गई। सो, हमारी नेक्स्ट जो कंडीशन है वो भी कंप्लीट हो गई। अब थर्ड वन कंडीशन की तरफ जाएंगे। थर्ड कंडीशन हमारी सेलिंग के लिए ये रहेगी कि ये जो डॉटेड लाइन है, यहाँ पर आप लोग सीसीआई की डॉटेड लाइन देख सकते हो, इसके अंदर सीसीआई को डॉटेड लाइन के बिलो रहना है, नीचे रहना है। सो थर्ड वन कंडीशन अगर आप लोग देखें तो यहाँ पर हमारी वो भी कंप्लीट हो रही है, ये सीसीआई इंडिकेटर डॉटेड लाइन के बिलो मूव कर रहा है। सो यहाँ पर हमारी तीनों कंडीशंस फुलफिल हुई। अब हम लोगों ने एंट्री लेनी है इस कैंडल के ऊपर, ठीक है। फर्स्ट वन हमारी इंडिसीजन, सेकंड हमारी बेयरिश कैंडल और जो नेक्स्ट वन रहेगी वहाँ पर हम लोगों ने एंट्री लेनी है नेक्स्ट कैंडल के ऊपर। नेक्स्ट कैंडल इंडिसीजन हो या कोई भी हो, आप लोगों ने एंट्री ले लेनी है वहाँ पे। फाइन। अब यहाँ पर जैसे ही हम लोग एंट्री लेंगे तो नेक्स्ट आप लोग प्रॉफिट चेक कर सकते हो, लेकिन अगेन मैं आपको यही बताऊंगा कि इस स्ट्रेटजी के अंदर हम लोग टारगेट बेस पर काम करेंगे। सो यहाँ पर भी आप लोगों का टारगेट वन रेशो वन या वन रेशो टू रहेगा। स्टॉप लॉस की बात की जाए तो स्टॉप लॉस आप लोग जहाँ पर एंट्री लोगे उस इंडिसीजन कैंडल की पिछली कैंडल के थोड़ा सा ऊपर रखोगे। फाइन। जो इंडिसीजन कैंडल आप लोग एंट्री के लिए ढूंढ रहे हो और कंडीशन फुलफिल हो जाती है तो इन उस इंडिसीजन कैंडल के ऊपर आप लोग अपना स्टॉप लॉस रखोगे और बाइंग में भी इसी तरह आप लोग अपना स्टॉप लॉस रखोगे। So guys video I hope कि आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगी होगी, स्ट्रेटजी बहुत ज़्यादा अच्छी लगी होगी आप लोगों को, और इस स्ट्रेटजी के लिए एक लाइक एक शेयर बनता है। और अगेन अगर आप लोगों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी मेरे चैनल Tech Galleria को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आप लोगों तक ईजिली पहुंच जाया करे। सो, मिलते हैं गाइज नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।